नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊँगा भारतीय फ़िल्म के मशहूर अभिनेता जानकी दास मेहरा, जिन्होंने एक्टर होने के साथ साथ साइकिलिंग के आठ वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़े। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है, उसे दबा के सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएँ ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। जानकी दास मेहरा। दोस्तों, बॉलीवुड में ऐसे कई नगीने रहे जिन्होंने दुनिया भर में हिंदी सिनेमा का नाम रोशन किया और देश में बदलाव लाने की कोशिश की। किसी ने Guinness book of world record में नाम दर्ज किया तो किसी ने हिंदी सिनेमा की नींव रखी। लेकिन इसी सिनेमा में, यानी बॉलीवुड में, एक ऐसा भी कलाकार रहा जो न सिर्फ़ एक्टर था, बल्कि उसने देश में साइकिलिंग जैसे खेल को बढ़ावा दिया। यही नहीं, एक्टर ने साइकिलिंग के फ़ील्ड में आठ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए और ओलंपिक में देश का नाम रोशन किया। वो थे जानकी दास मेहरा। जानकी दास मेहरा का जन्म लाहौर, ब्रिटिश भारत में 1 जनवरी 1910 को हुआ था। जानकीदास मेहरा को भले ही आज के लोग नहीं जानते हो, लेकिन 40, 50, 60 और 70, 80, 90 के दशक में ये कई फ़िल्मों में नज़र आए। किसी फ़िल्म में जानकी दास ब्रेड बेचने वाले बनते तो किसी में क्लब मैनेजर, तो किसी में लाला, तो किसी में टिकट कलेक्टर। लेकिन हर किरदार में जानकी दास मेहरा एक अलग छाप छोड़ने में कामयाब रहे। फ़िल्मों से ज़्यादा जानकी दास मेहरा को उनकी साइकिलिंग के फ़ील्ड में योगदान के लिए जाना जाता है। जानकी दास मेहरा ने 1941 में फ़िल्म खजांची से फ़िल्म दुनिया में कदम रखा। इस फ़िल्म की शूटिंग लाहौर में हुई थी और यह फ़िल्म सुपर हिट रही। जानकी दास मेहरा की इस फ़िल्म को आज़ादी से पहले ही भारत और पाकिस्तान की पहली सुपरहिट फ़िल्म माना जाता है। इस हिट फ़िल्म के बाद जानकी दास मेहरा की किस्मत खुल गई और उनके पास फ़िल्मों के ऑफ़र की लाइन लग गई। जानकी दास मेहरा ने अपने छह दशक के लंबे करियर में एक हज़ार से ज़्यादा फ़िल्मों में अभिनय किया। साल 1941 में हिट डेब्यू के बाद उन्होंने पाँच से छह साल तक फ़िल्मों में काम नहीं किया।
साल 1946 में उन्होंने फ़िल्मों में वापसी की। एक production designer के रूप में जानकी दास मेहरा ने कई हीरोइनों को उनके करियर में मदद की। उन्हें हिंदी सिनेमा का पहला production designer माना जाता है। मधुबाला से लेकर हमारा घर में मीना कुमारी और दर्द के रिश्ते में एक्टर खुशबू सुंदर समेत माला सिन्हा को पहचान दिलवाई थी जानकी दास मेहरा ने। जानकी दास मेहरा भले ही एक एक्टर और production designer थे, लेकिन उनकी पहली पसंद साइकिलिंग थी। यही वजह थी कि फ़िल्मों में अच्छा खासा करियर होने के बावजूद उन्होंने साइकिलिंग की दुनिया में कुछ नया करने का सोचा। वो पहले ऐसे भारतीय रहे जो देश में साइकिलिंग को न सिर्फ़ भारत में आगे लाए, बल्कि पूरी दुनिया में भी इस फ़ील्ड में देश का नाम रोशन किया। जानकीदास मेहरा इकलौते भारतीय रहे, जिन्होंने साइकिलिंग का एक नहीं, बल्कि आठ रिकॉर्ड तोड़ दिए। उन्होंने 1932 से 1942 के बीच साइकिलिंग में वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक किए। यही नहीं, जानकीदास एकमात्र भारतीय थे जो 1936 में बर्लिन गेम की इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हिस्सा भी रहे। बाद में जानकीदास मेहरा ने सोहराब एजम भूत के साथ मिलकर साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ़ इंडिया की शुरुआत की। जानकीदास मेहरा जिस तरह से साइकिलिंग के क्षेत्र में नाम कमा रहे थे, फिल्मी दुनिया में भी खूब चमक रहे थे। सभी को लग रहा था कि वो साइकिलिंग में ही आगे करियर बनाएँगे, लेकिन एक घटना ने सब कुछ बदल कर रख दिया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के साथ एक मुलाकात ने जानकीदास मेहरा की ज़िंदगी और मकसद का ही रुख बदल दिया। उस समय तक जानकीदास और अन्य लोग ब्रिटिश इंडिया के तहत अंग्रेज़ों के लिए टूर्नामेंट खेला करते थे। तब गांधी जी ने जानकीदास से कहा कि उन्हें अंग्रेज़ों के लिए टूर्नामेंट में हिस्सा लेना नहीं चाहिए। तब जानकीदास मेहरा ने साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ़ इंडिया की शुरुआत की। जानकीदास मेहरा एक लेखक भी रहे। उन्होंने अपने बॉलीवुड और एक्टिंग के प्रोफेशन के ज्ञान को कई किताबों के रूप में बांटा। साल उन्नीस सौ छियानवे में जानकी दास मेहरा को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। जानकी दास मेहरा गजब के मल्टी टास्कर थे। उनसे सब हैरान थे। साल 2003 में उनका निधन हो गया और वो दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह गए। दोस्तों, एक बार संक्षिप्त में फिर से जानकारी देना चाहूँगा। जानकी दास मेहरा का जन्म 1 जनवरी 1910 को लाहौर, ब्रिटिश भारत में हुआ था। ये हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता, साइकिल चालक, निर्माण, डिज़ाइनर और लेखक थे। 1930 से लेकर उन्नीस के बीच में उन्होंने एक हज़ार से अधिक फ़िल्मों में अभिनय किया।
उनके बच्चे का नाम शानू मेहरा। जानकी दास को कई राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुए। मई उन्नीस सौ छियानवे में उन्हें इंडियन मूवीज़ पिक्चर्स एसोसिएशन द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। दोस्तों, इन्होंने एक हज़ार से ज़्यादा फ़िल्मों में काम किया है। सब फ़िल्मों का नाम लेना तो संभव नहीं है तो मैं इनकी कुछ प्रसिद्ध फ़िल्मों के नाम आपको बता देता हूँ दोस्तों। उन्नीस में सुपरहिट फ़िल्म खजांची आई। उन्नीस में आई डॉक्टर कोटनिस की अमर कथा। 1948 में आई रंबन। 1950 में आई बाबुल। उन्नीस सौ उनचास में आई दौलत। उन्नीस में आई काला पानी। 1950 में हँसते आँसू। उन्नीस सौ छप्पन में आई आरज़ू। उन्नीस सौ छियासठ में आई दादीमा। उन्नीस में आई हरे कांच की चूड़िया। उन्नीस सौ उनहत्तर में आई साजन। 1970 में आई खिलौना। 1971 में आई नया जमाना, सीता और गीता। 1974 में पत्थर और पायल। 1975 में खेल खेल में। 1978 में देश परदेश, आज़ाद सरगम। उन्नीस में खानदान, प्रेम बंधन, खंजर। 1980 में द बर्निंग ट्रेन, काली घटा। उन्नीस में ताकत। उन्नीस सौ तिरासी में नौकर बीवी का शराबी। उन्नीस सौ चौरासी में फूल वाली लैला। उन्नीस सौ पचासी में करिश्मा कुदरत का। उन्नीस सौ छियासी में हुकूमत इंसानियत के दुश्मन। उन्नीस सौ सत्तासी में सड़क छाप सीतापुर की गीता। उन्नीस सौ अट्ठासी में मालामाल। उन्नीस सौ इक्यानवे में इरादा दुश्मन देवता। उन्नीस सौ तिरानवे में धनवान। उन्नीस सौ अंठानवे में घर बाज़ार। जानकी दास काफ़ी समय से हृदय रोग से पीड़ित थे। उनकी मृत्यु से दो दिन पहले उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन 18 जून 2003 को जुहू स्थित उनके आवास पर उनका हृदयाघात की वजह से मृत्यु हो गई। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों मैंने आपको जो जानकारी दी है वो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाजत दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।